कोन्निचिवा मिनासान, ओ गेंकी देसु का? कैसे हैं आप सब? हेलो दोस्तों and welcome to my channel. So दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे JAPANESE LANGUAGE SCRIPTS के बारे में और जापानीज को कैसे लिखा और बोला जाता है। इस वीडियो में हम JAPANESE SCRIPTS के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे, थोड़ा ब्रीफ में। दोस्तों, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बात करी थी, अगर आपने देखी हो तो, कि जापानीज में थ्री SCRIPTS होती है, तीन SCRIPTS, hiragana, काताकाना, कांजी और रोमाजी भी होती है, जो है इंग्लिश कैरेक्टर्स, इंग्लिश वर्ड्स जो यूज़ होते हैं जापानीज को बोलने में और याद करने में। सो दोस्तों, शुरू करते हैं बिना किसी रुकावट के। सो दोस्तों, पहले बात करेंगे हम फर्स्ट script hiragana की। hiragana script में 46 बेसिक कैरेक्टर्स लेटर्स होते हैं और hiragana कैरेक्टर्स और लेटर रिप्रेजेंट करते हैं पर्टिकुलर सिलेबल को। लेटर की खुद में कोई मीनिंग, कोई मतलब नहीं होता। जब तक हमें कोई सेंटेंस बनाना हो जापानीज में तो hiragana वाइडली यूज़ होती है, बहुत ज़्यादा यूज़ होती है hiragana सेंटेंस बनाने में जापानीज में। और hiragana का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है जो कि शायद आपको पता ना हो। hiragana जो है वो एट टू टेन सेंचुरी के बीच में बनाई गई थी, जो कि कांजी को सिंप्लीफाई करके बनी है। कांजी कैरेक्टर जो कि चाइना से लिए गए थे, उनसे सिंप्लीफाई करके hiragana में कन्वर्ट किया गया है। और अगर कताकाना से हम इसे कंपेयर करें hiragana को, तो जो hiragana कैरेक्टर्स है वो ज़्यादा कर्व है as compare to katakana characters, वो ज़्यादा स्ट्रेट है, बोल्ड है। ये थोड़े कर्व में होते हैं कैरेक्टर्स hiragana के, जैसे कि आप देख रहे हैं। दोस्तों, hiragana में 46 बेसिक कैरेक्टर्स तो होते ही है, जैसा कि आपको सबको पता ही है। और इनकी एडिशन में इन 46 कैरेक्टर्स को जो बोला जाता है गोजोन जापानीज में, इनकी मॉडिफाई फॉर्म्स भी है जो कि और साउंड डिस्क्राइब करती है, जो कि है 20 दाकोन, 5 हांदाकोन, 36 योन, 1 सोकोन और 6 एडिशनल लेटर्स है। सो दोस्तों, अगर दाकोन की बात करें जो कि 20 होते हैं hiragana में, वैसे ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दाकॉन और गोजोन में, बस इतना सा डिफरेंस है कि ऊपर दो टेन टेन लगते हैं, टेन टेन इनमें। जैसे कि का है, का के ऊपर दो टेन टेन लगा दे, मतलब दो स्लैश लगा दोगे ना ऊपर, एपोस्ट्रोफी एस टाइप, तो आपको जो साउंड मिलेगी वो डिफरेंट मिलेगी जापानीज में। जैसे का है, का के ऊपर आपने जैसे दो टेन टेन लगाई तो वो बन गया गा। ऐसे कुछ कैरेक्टर्स है hiragana में जिनके ऊपर आप दो टेन टेन लगाएंगे तो उनकी साउंड डिफरेंट हो जाएगी। Dakon is indicated with two small dots as you seen in this chart. Dakon literally means turbid or murky sound. Pronunciation of G and G, Zu and Zu are the same in Dakon. It is the voice sound of ka, sa, ta, ha, ro syllables. दोस्तों अब आते हैं सेकंड हांदाकॉन पर। हांदाकॉन का वैसे मतलब है half turbid and murky sound. और जो हांदाकॉन है ये इंडिकेट्स होते हैं स्मॉल सर्कल से। जैसे कि आप देख रहे हैं जो हा है, हा के ऊपर स्मॉल छोटा सा एक सर्कल बना हुआ है। अगर आप हा के ऊपर छोटा सर्कल लगा दोगे ना तो वो पा बन जाएगा। ये एक पा रो होती है पूरी, जिसको हांदाकॉन बोला जाता है, जो कि पांच होते हैं। पा, पी, पू, पे, पो, ये पांच होते हैं हांदाकॉन में। दोस्तों अब आते हैं हम योन पे, जो कि होते हैं थर्टी सिक्स, छत्तीस। और जो जो छत्तीस योन है hiragana में, ये कॉम्बिनेशन है ऑफ the जो consonant of I column syllables और या, you and यो। जैसे कि आप देख रहे हैं का प्लस या वो बन गया क्या। Yon is described by I column letters plus small ya, u and yo. जैसे कि फॉर एग्जांपल की प्लस या बन गया क्या। प्रोनाउंसिएशन ऑफ जा, जू, जो एंड जा, जू, जो are the same. अब बात करते हैं एडिशनल लेटर्स जो कि छः होते हैं। और ये छः लेटर्स इन्वेंट हुए थे मॉडर्न एरा में फॉरेन लैंग्वेज को, उनकी साउंड्स को डिस्क्राइब करने के लिए। और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, जो फॉरेन वर्ड्स है ना उनको लिखने के लिए काताकाना यूज़ होती है मोस्टली। और ये जो सिक्स एडिशनल लेटर्स है ना ये बहुत ही रेयरली यूज़ होते हैं, रेयरली।
दोस्तों, अब आते हैं सुकौन पे, जो कि छोटा सु होता है। Sukon is a pause, no sound between two syllables. Sukon is described by small tsu, जैसे कि आप देख रहे हैं, साकी, हिशी, इता या पारी। Pronunciation of sukon is not very easy, इतनी आसान नहीं होती इसकी प्रोनाउंसिएशन। सो दोस्तों, I hope इस वीडियो से आपको hiragana के बारे में मोस्टली पता चल गया होगा। Thank you guys for watching my video. Please subscribe, share and click the bell icon if you like this video. ありがとうございます。またね。